नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ कि आप अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ tutorial on this makeup look. काफ़ी सॉफ्ट मेकअप लुक है और हाँ, मुझे पता है कि आईज़ जो है वो थोड़ी बोल्ड दिख रही हैं, पर अगर आपको चाहिए तो आप अपनी आईज़ को टोन डाउन कर सकते हैं by using a soft brown kajal या फिर न्यूड आई पेंसिल आप अपनी वाटर लाइन पर अप्लाई कर सकते हैं। पिंक न्यूड लिपस्टिक आज इस्तेमाल की है मैंने और ओवरऑल जो मेकअप है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आशा करती हूँ कि आपको भी अच्छा लगेगा। अगर आपको जानना है कि मैंने इस मेकअप लुक को कैसे क्रिएट किया है then please continue watching.
ये है मेरी बेयर स्किन, कुछ भी नहीं अप्लाई किया है मैंने अपनी स्किन पर अभी तक। हम अप्लाई करेंगे Laneige का lip sleeping mask in the variant berry. Skin को मॉइस्चराइज रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं अप्लाई कर रही हूँ the face shop का white seed moisturising lotion. Product को मैंने फेस और नेक पर अप्लाई किया है और अब मसाज कर रही हूँ। Rimmel का लास्टिंग फिनिश प्राइमर इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये पोर्स को ज़्यादा मिनिमाइज़ नहीं करता है पर मुझे ग्लोई इफेक्ट देता है, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल करती हूँ। इस प्रोडक्ट को मैं अपनी टी जोन पर अप्लाई कर रही हूँ और ब्लेंड कर रही हूँ। इस एरिया पर मेरे काफ़ी पोर्स हैं, इसलिए मैं प्राइमर का इस्तेमाल कर रही हूँ।
आज मैंने बहुत ही लाइट वेट फाउंडेशन पिक किया है। ये है नायका का skin genius foundation in the shade warm sand. ये मेरी स्किन को सफोकेट नहीं करता है और हैवी भी नहीं है, बहुत ही अच्छा लगता है स्किन पर।
अमेज़ोन के फाउंडेशन ब्रश की मदद से मैं फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ और अच्छे से ब्रश को सर्कुलर मोशन में चला रही हूँ। हमने अपनी स्किन को अच्छे से प्रिपेयर किया था मेकअप एप्लीकेशन के लिए, तो देखिए कितने अच्छे से हमारा फाउंडेशन हमारे स्किन पर बैठ रहा है। L A Girl Pro का ऑरेंज कलर करेक्टर इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। बहुत ही कम क्वांटिटी हम अप्लाई करेंगे अपनी आईलिड्स पर और अंडर आइज़ पर। फिलहाल मैं रिंग फिंगर की मदद से प्रोडक्ट को ब्लेंड कर रही हूँ। कलर करेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि जब हम कंसीलर लगाएंगे तो हमें किसी तरह का ग्रे कास्ट नहीं दिखेगा। L A Girl का pro conceal concealer in the shade natural इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। प्रोडक्ट को हम वहीं अप्लाई करेंगे जहाँ पर हमने कंसीलर को अप्लाई किया था, यानी कि अपनी आईलिड्स पर और अंडर आइज़ पर। कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ पैक का 272 कंसीलर ब्रश और अच्छे से कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ। देखिए किसी तरह का ग्रे कास्ट नहीं दिख रहा है हमें। ये कंसीलर काफ़ी अच्छा लगा मुझे, क्रीमी कंसिस्टेंसी का है और मीडियम टू फुल कवरेज देता है। मुझे थोड़ा और कवरेज चाहिए था इसलिए मैंने थोड़ा और कंसीलर अप्लाई किया और ब्रश की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ। कंसीलर को सेट करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ नायका का skin genius compact powder in the shade warm honey. Concealer brush की मदद से ही मैं पाउडर को अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड्स पर और अंडर आइज़ पर। शीन के फ्लफी ब्रश की मदद से मैं कॉम्पैक्ट को अपने पूरे फेस और नेक पर अप्लाई कर रही हूँ और फाउंडेशन को सेट कर रही हूँ।
आज मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मेबलिन का ब्राउ पेंसिल। ये प्रोडक्ट मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा क्योंकि ये काफ़ी वैक्सी रहता है और इक्वली मैं इसे डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाती हूँ अपनी आईब्रोज़ पर। समहाउ मुझे ओके ओके लगा ये और इसे मैं ज़्यादा पसंद नहीं करती हूँ फ़िलहाल। अब हम स्पूली की मदद से आईब्रो हेयर को कोम करेंगे और सेट करेंगे। अब हम अप्लाई करेंगे blush as an eye shadow. ये है वेट एंड वाइल्ड का मेलो वाइन ब्लश। मैंने Morphe के आई शेडो ब्रश पर ब्लश को पिक किया और अपनी क्रीज को डिफाइन कर रही हूँ। ये ब्लश हम अपनी आईलिड पर भी पैक करेंगे। अब हम अप्लाई करेंगे निक्स का एपिक इंक आईलाइनर। काफ़ी बेसिक विंग्ड आईलाइनर ड्रॉ करूँगी मैं। आप चाहें तो ड्रामेटिक लाइनर ड्रॉ कर सकते हैं, पर मुझे लगा कि इस सटल आई लुक के लिए हमें बेसिक विंग्ड आईलाइनर ड्रॉ करना चाहिए। और ये आईलाइनर काफ़ी अच्छा है, इसका इफेक्ट लॉन्ग लास्टिंग रहता है, हाईली पिगमेंटेड है ये और इसका ब्रश टिप बहुत आसानी से हमें प्रिसाइसली विंग लाइनर को ड्रॉ करने में काफ़ी मदद करता है। अगर आपको आईलाइनर अप्लाई करना पसंद नहीं है तो आप काजल का इस्तेमाल करके अपनी लैश लाइन से लग कर काजल को ड्रॉ करें और उसके बाद उसे स्मच कर दें। मैं इस्तेमाल कर रही हूँ प्लम का काजल। ये ब्लैक काजल है। अगर आपको ये लुक काफ़ी बोल्ड दिख रहा है तो आप बेसिकली एक न्यूड आईलाइनर का इस्तेमाल कर लें या फिर ब्राउन काजल का इस्तेमाल कर लें, उससे आपका ओवरऑल आई लुक काफ़ी सॉफ्ट दिखने लगेगा। मुझे ये आई लुक ऐसे ही अच्छा लग रहा है with an eyeliner and kajal pencil which is a black one. Lashes को कर्ल करूँगी मैं VOV के लैश कर्लर के इस्तेमाल से और एसेंस कॉस्मेटिक्स का लैश प्रिंसेस मस्कारा अप्लाई करूँगी मैं अपने लैशेस पर। अच्छे से मस्कारे को अप्लाई करेंगे हम अपने अपर लैशेस और लोअर लैशेस पर। मेरे हिसाब से ये बहुत ही easy to do eye makeup है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ईजी लगा या नहीं। Sugar Cosmetics का Contour de Force face palette इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये फेस पैलेट है in the variant Vivid Victory. मैं शीन के कॉन्टोर ब्रश की मदद से फेस पैलेट में से कॉन्टोर पाउडर को पिक कर रही हूँ और अपनी हॉलोज ऑफ द चीक्स पर अप्लाई कर रही हूँ। इसी पाउडर की मदद से मैं अपनी जॉ लाइन को भी डिफाइन कर रही हूँ। अब हम अप्लाई करेंगे ब्लश। तो मैं पिक कर रही हूँ ये ब्लश। ये ब्रश जो है ये Morphe का E thirty four blush brush है। मैं ब्लश को अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ अपनी चीक्स पर। हल्का सा ब्लश हमने नोज़ पर भी अप्लाई किया है। ऐसा करने से कोहेसिव इफेक्ट दिखता है। मैं थोड़ा और पिगमेंटेड ब्लश इस्तेमाल कर रही हूँ। ये है वेट एंड वाइल्ड का मेलो वाइन ब्लश। मेकअप को सेट करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ निक्स का dewy finish setting spray. Wet n Wild का mega glow highlighter in the shade crown of my canopy इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये ब्रश BH कॉस्मेटिक्स का है। इस ब्रश की मदद से मैंने हाईलाइटर को पिक किया है और अपनी high points of the face पर अप्लाई कर रही हूँ। हाईलाइटर को मैं बहुत ही हैवी हैंडेडली यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे ब्लाइंडिंग इफेक्ट चाहिए था। आप चाहें तो काफ़ी सटल लुक पाने के लिए हल्के हाथों से हाईलाइटर का इस्तेमाल करें। अगर आपको हाईलाइटर का इस्तेमाल करना पसंद नहीं है तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। एसेंस कॉस्मेटिक्स का long lasting lip liner in the shade plum cake इस्तेमाल कर रही हूँ अपने लिप्स को लाइन करने के लिए।
कलरबार कॉस्मेटिक्स का liquid lipstick in the shade Haute Latte इस्तेमाल कर रही हूँ आज मैं। ये पिंकी न्यूड है और जब ये ड्राई हो जाता है तो ये मॉवी पिंक शेड लगता है। ये शेड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लिपस्टिक जो है उसका फॉर्मूला थोड़ा सा ड्राइंग है तो आपके लिप्स को ड्राई कर सकता है, इसलिए आप अपने लिप्स को वेल मॉइस्चराइज रखें। ये है अपना कंप्लीट मेकअप लुक। बहुत ही अच्छा लग रहा है, सिंपल लगा मुझे, क्विक एंड ईजी लगा। आप अपना ओपिनियन मेरे साथ डेफिनेटली शेयर करें कमेंट करके। क्या आप इस मेकअप लुक को क्रिएट करेंगे? अगर आप इस मेकअप लुक को रिक्रिएट करेंगे तो मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करना बिल्कुल ना भूलें। ये है close up of the makeup look. आप इस मेकअप लुक को इंडियन वेयर के साथ पेयर अप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा, सटल और सॉफ्ट दिखेगा। मुझे ऐसे practical quick and easy makeup looks काफ़ी अच्छे लगते हैं क्योंकि आप जब भी ऑन the go होते हैं तो आपके पास बहुत कम समय होता है और आपको जल्दी जल्दी तैयार होना होता है, तो ऐसे मेकअप लुक्स आराम से क्रिएट किए जा सकते हैं।
मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है और आप मेरे वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं, ऐसा करने से मुझे प्रोत्साहन मिलेगा और मैं आपके लिए अच्छा कंटेंट बनाती जाऊंगी। आशा करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर कर रहे होंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें। आप अपना ध्यान रखें। मैं आपसे मिलती हूँ मेरी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.